Hello everyone, welcome to Reva Academy. This is your mentor Nikita. Today we'll discuss about chemical reaction of haloarene. इसमें हम remaining part of chemical reaction of haloarene को कवर करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने न्यूक्लियोफिलिक substitution reaction कवर कर चुका है। जिसने भी वो वीडियो नहीं देखा है तो स्टूडेंट्स उस वीडियो को जाके विजिट करें और उसको देख के ही इस वीडियो में आए, जिससे आपको अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि इसमें हम आज पढ़ने वाले इलेक्ट्रोफिलिक substitution reaction, ठीक है, तो वो तभी समझ में आएगी जब आप लास्ट वीडियो को देख लेंगे, क्योंकि उसमें हमने substitution reaction को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो आप पहले उस वीडियो को देख लें फिर इस वीडियो में आएँ तो बहुत अच्छे से समझ आएगा, ठीक है। और जो भी स्टूडेंट्स न्यू हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको फ्यूचर नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में आसानी से मिल जाएंगे, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगे इन एंड तो आप वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना। और वीडियो देखने के बाद अगर आपको कोई भी डाउट्स आता आते हैं तो आप उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ना तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, you can visit. Okay, तो चलो हम देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा टॉपिक है आज का क्या है, chemical reaction of haloarene. There are three types of the chemical reaction of haloarene which are nucleophilic substitution reaction, electrophilic substitution reaction and reaction with metals, ठीक है। हमने न्यूक्लियोफिलिक substitution reaction को लास्ट वीडियो में कवर कर लिया है, आप वो ज़रूर देखना। अब हम आज कवर करने वाले हैं electrophilic substitution reaction and reaction with metals, ठीक है। तो इलेक्ट्रोफिलिक substitution reaction समझने से पहले हमको पता होना चाहिए substitution reaction क्या है, इसलिए ही मैं बोल रही हूँ कि आप लास्ट वीडियो को पहले विजिट कर लें, अच्छे से देख लें, फिर इसमें आएँ, ठीक है। तो substitution reaction इन शॉर्ट मैं बता देती हूँ। substitution reaction क्या होता है, जब एक न्यूक्लियोफाइल या इलेक्ट्रोफाइल किसी ऐसे कंपाउंड पे अटैक करता है जिसमें पहले से वो एक न्यूक्लियोफाइल, अनदर न्यूक्लियोफाइल या इलेक्ट्रोफाइल प्रेजेंट है, तो क्या होता है, वो एक न्यूक्लियोफाइल, मान लो एक न्यूक्लियोफाइल है, वो अनदर कंपाउंड ऐसे कंपाउंड पे अटैक कर रहा है जहाँ पे पहले से न्यूक्लियोफाइल प्रेजेंट है, तो क्या करेगा वो उस न्यूक्लियोफाइल को रिप्लेस करके वो खुद उसकी जगह में आ जाएगा। तो जो ये रिप्लेसमेंट हो रहा है न्यूक्लियोफाइल का न्यूक्लियोफाइल से ही अनदर कंपाउंड के, तो वो होता है substitution reaction, ठीक है। और अगर वो इलेक्ट्रोफाइल के द्वारा हो रही है तो इलेक्ट्रोफिलिक substitution reaction. अंडरस्टैंड समझ में आ रही है? देखो हम एक एग्जाम्पल देख लेते हैं न्यूक्लियोफिलिक का, जो कि हमने पढ़ा था इसमें न्यूक्लियोफिलिक substitution reaction हमने किसकी पढ़ी थी, जब हम हेलो एल्कीन की न्यूक्लियोफिलिक substitution reaction पढ़ रहे थे तब हमने देखा था कि आर एक्स के साथ जब हमने रिएक्शन कराई, आर एक्स को हम सिंपली क्या कर ले रहे हैं, हम सी एच थ्री एक्स ले रहे हैं, आर की जगह हम मिथाइल ले रहे हैं, ठीक है।
ठीक है, हमने सी एच थ्री एक्स लिया है। सी एच थ्री एक्स लिया है तो क्या हुआ, जो एक्स है ये भी, ये क्या करेगा, ये निकलेगा और इसकी जगह पे क्या आएगा, न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा। ये इलेक्ट्रोपॉजिटिव पार्ट में अटैक करेगा, क्योंकि जो न्यूक्लियोफाइल होता है वो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज होती है, तो वो कंपाउंड के ऐसे पार्ट पे अटैक करता है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी हो, तो ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देता है। ठीक है, आई बात समझ में। तो इसको कहते हैं न्यूक्लियोफिलिक substitution reaction. पर आज हमको पढ़ना है क्या, इलेक्ट्रोफिलिक substitution reaction. तो इलेक्ट्रोफिलिक substitution reaction क्या होती है, जब इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है किसी कंपाउंड के इलेक्ट्रोनेगेटिव पार्ट पे। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल जो होता है वो हमेशा याद रखना वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव स्पीशीज़ होती है। ठीक है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव स्पीशीज़ होती है। इसको ऐसे डोनेट, डिनोट करते हैं ई प्लस से। ठीक है, ई प्लस मतलब इसके पास इलेक्ट्रॉन्स की डेफिशिएंसी होगी। इलेक्ट्रॉन्स की डेफिशिएंसी है तो इससे जाहिर सी बात है ये कंपाउंड के उस पार्ट पे अटैच होगा जहाँ पे इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी नहीं हो। ठीक है, वो पार्ट जो इलेक्ट्रॉन रिच हो, ठीक है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जहाँ पे ज़्यादा हो, वो इसको, वो ऐसे पार्ट पे अटैच होगा जहाँ से उसको इलेक्ट्रॉन मिल पाए, है ना। तो हम आज इसको अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे और इसको पढ़ेंगे। तो अब ये देखते हैं कि यहाँ पे, अ, फोर टाइप ऑफ रिएक्शंस होती हैं इलेक्ट्रोफिलिक substitution reaction में, which are halogenation, halogenation reaction और sulphonation रिएक्शन होती है, nitration होता है और इसके बाद एक मेन नेम रिएक्शन होती है which are, which is Friedel craft reaction. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ये बहुत अच्छे से याद रखना है आपको। ठीक है, इसके बाद हमको रिएक्शन विथ मेटल्स में पढ़ना है। तो ये देखेंगे हम यहाँ पे हेलोअरीन डिफरेंट मेटल के साथ क्या रिएक्ट करता है। ठीक है, रिएक्शन विथ मेटल में हमको क्या देखना है कि जो हेलोअरीन है वो डिफरेंट मेटल के साथ क्या रिएक्ट करता है। इसको भी हमने दो टाइप के साथ, दो टाइप में डिवाइड कर रखा है, Wurtz Fittig reaction and Fittig reaction. ठीक है, Wurtz fitting reaction और fitting reaction में डिवाइड कर रखा है। अब आपको पता है कि हमने लास्ट वीडियो में, लास्ट टू लास्ट वीडियो में जब हमने chemical reaction of halo alkane पढ़ा था तो हमने वहाँ पे क्या देखा था, chemical reaction of halo alkane में हमने देखा था और वुड्स रिएक्शन पढ़ी थी हमने रिएक्शन विथ मेटल के साथ। वुड्स रिएक्शन में हमने क्या पढ़ा था और वुड्स फिटिग में क्या पढ़ना और फिटिग में क्या पढ़ना, ये कंपेयर करके मैं पढ़ाऊंगी जिससे आपको ईजी हो जाएगा। ठीक है, तो चलो हम आगे बढ़ते हैं। इलेक्ट्रोफिलिक substitution reaction डिटेल में पढ़ेंगे हम। आ, देखो क्या लिखा हुआ है, नीचे एक लाइन लिखी है, due to resonance, due to resonance, uh, due to resonance the electron density increase more at ortho and para position and at Electrophilic substitution reaction को डिटेल में देखते हैं। आ, देखो इसमें क्या होता है, रेजोनेंस के कारण ऑर्थो और पैरा पोजीशन में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाती है। ठीक है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाने की बनाएंगे हम, देखते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। उसके कारण क्या होती है, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाती है ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे। ठीक है, देखो यहाँ पे ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाए, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाए हैं जहाँ पे ये देखो ये हेलोजन का लोन पेयर है, ये हेलोजन्स के जो लोन पेयर हैं, Electrophilic substitution reaction को हम डिटेल में देखेंगे। ठीक है, तो Electrophilic substitution reaction में आ, क्या होता है, ये चीज़ हमने पढ़ ली है, substitution reaction which occurs by the electrophile. ठीक है, वो substitution reaction जो इलेक्ट्रोफाइल्स के थ्रू हो रही हैं। ठीक है, that's called electrophilic substitution reactions. देखो इसमें क्या बोला है, ये लाइन जो लिखी है, due to resonance the electron density increase more at ortho and para position than at meta position. क्या है, बोल रहा है कि रेजोनेंस के कारण क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ रही है ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन में। ठीक है, कैसे, ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हमने पढ़ा था लास्ट वीडियो में, इसको मैं फिर से डिस्क्राइब कर देती हूँ एक बार। देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो हेलोजन का लोन पेयर है, ये वाला जो लोन पेयर है वो इस रिंग में एंटर कर रहा है और ये जो बॉन्ड है वो ब्रेक हो रहा है। ठीक है, बॉन्ड जिस डायरेक्शन पे ब्रेक हो रहा है मतलब इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो रहा है, इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो रहा है इस वाले कार्बन पे, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन जा रहा है वहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी, बट ऑब्वियस वहाँ पे माइनस साइन आएगा। माइनस साइन डोनेट करता है, डिनोट करता है इस बात को कि वहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ गई है, वहाँ पे एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ गया तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ गई है। और अनदर कार्बन पे, ये वाला जो कार्बन जो डायरेक्ट हेलोजन से अटैच है वहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो गई है तो वहाँ पे आएगा पॉजिटिव चार्ज। तो ये पॉजिटिव चार्ज और ये लोन पेयर मिल के यहाँ पे बना लेंगे डबल बॉन्ड, यहाँ पे बन गया डबल बॉन्ड, ये वाला देखो। ठीक है, आई बात समझ में, ये डबल बॉन्ड क्रिएट हो गया और ये माइनस चार्ज यहाँ पे आ गया, ये वाला माइनस चार्ज। ठीक है, आ रहा है समझ। और अब ये माइनस चार्ज, अब देखो ये वाला डबल बॉन्ड, ये वाला स्ट्रक्चर समझ में आ गया। यहाँ पे एक <clears throat> lone pair चला गया इसका हेलोजन का, इसलिए यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ गया हेलोजन के साथ। ठीक है, अब ये जो सेकेंड बॉन्ड टूटा, ये वाला बॉन्ड ब्रेक हुआ, आगे रोटेट उसी डायरेक्शन पे आगे रोटेट होगा बॉन्ड। ठीक है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हुए तो यहाँ पे माइनस साइन आ जाएगा, ये वाला माइनस साइन आ जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे आ जाएगा पॉजिटिव साइन, ठीक है। यहाँ पे पॉजिटिव साइन आ गया तो ये प्लस माइनस यहाँ पे बॉन्ड क्रिएट कर लिए, ये नेगेटिव साइन आ गया, ठीक है। आई बात समझ में। आगे फिर से शिफ्टिंग होगी तो आगे माइनस साइन आ गया, यहाँ पे प्लस, तो ये बॉन्ड यहाँ आ गया, नेगेटिव साइन यहाँ पे आ गया। आई बात समझ। अब फिर देखो ये जो डबल बॉन्ड है इस वाले एटम में, इस वाले स्ट्रक्चर में देखो, ये वाले स्ट्रक्चर में ये जो डबल बॉन्ड है, ये यहाँ पे बॉन्ड ब्रेक हुआ तो बॉन्ड जहाँ शिफ्ट हुआ हैलोजन के पास जो पॉजिटिव आयन है वहाँ पे एक माइनस साइन आ गया, तो प्लस माइनस न्यूट्रल हो गए ये। और यहाँ जहाँ से बॉन्ड शिफ्ट हुआ यहाँ पे आएगा पॉजिटिव, तो ये माइनस प्लस मिलके यहाँ पे बॉन्ड बना लेंगे, ठीक है। तो ये क्या बनेगा, ये ऐसा बन जाएगा स्ट्रक्चर, ठीक है। ये बन गया, हैलोजन के तीनों लोन पर यहाँ पे आ गए, पर ये देखो इसका मिरर इमेज है ये, है ना। यहाँ इसको देखो और यहाँ पे देखो मिरर इमेज है ये दोनों एक दूसरे के, ठीक है। ये वाले स्ट्रक्चर को, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को मैंने लास्ट क्लास में बहुत अच्छे से डिस्क्राइब किया है, वो आप एक बार देख लेना, ठीक है, अच्छे से क्लियर हो जाएगा। क्या बोल रहा है ये, इसके कारण क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाती है ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे क्लोरीन के कारण, जिसके कारण यहाँ पे थोड़ा सा, थोड़ी सी टेंडेंसी बन जाती है किसकी, electron withdrawing, electron withdrawing, withdrawal हो पाएंगे, टेंडेंसी ऐसी बन जाती है जिससे इलेक्ट्रॉन विड्रॉल हो पाए। और क्या हो पाएगा, अ, <clears throat> कौन सी रिएक्शन हो सकती है यहाँ पे फिर, Electrophilic substitution reaction, क्योंकि जब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी थोड़ी सी ज़्यादा होगी, ठीक है, तो उसके कारण वो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर पाएगा इलेक्ट्रोफिलिक, इलेक्ट्रोफाइल्स को, और फिर रिएक्शन हो जाएगी, ठीक है। आई बात समझ। अब आगे बढ़ते हैं, देखो अब हम देख रहे हैं इसका आगे एक पॉइंट लिखा है, as a result the ring get somewhat deactivated as compare to benzene, ठीक है। क्या बोल रहा है कि इसके कारण, अ, जो रिंग है वो थोड़ी सी डीएक्टिवेट हो जाती है, ये जो रिंग बन जाएगी, देखो ये रिंग है जो क्लोरीन रिंग है, यहाँ माइनस साइन एक जगह पे आ गया, ठीक है, यहाँ पे प्लस आ गया, ये डबल बॉन्ड है, ये वाली रिंग जो है हम्म ठीक है, ये रिंग जो है वो कहीं ना कहीं डीएक्टिवेट हो गई है as compare to benzene. Benzene के पास ये नहीं रहेगा, क्लोरीन नहीं होगा, तो वो हाईली एक्टिवेटेड होगी। लेकिन यहाँ क्लोरीन है, क्लोरीन कहीं ना कहीं इसके साथ क्या करेगा, इसका जो टेंडेंसी है, जो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, लोन, जो सॉरी यहाँ पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग टेंडेंसी है यहाँ पे, वो कम हो जाएगी इस क्लोरीन के कारण, ठीक है। आई बात समझ।
देखो बेंजीन की, बेंजीन के कंपेयर में इसकी रिएक्टिविटी थोड़ी सी कम हो जाएगी क्लोरीन बेंज, क्लोरोबेंजीन की, क्योंकि क्लोरोबेंजीन के कारण जब यहाँ पे माइनस साइन आएगा मतलब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी। जैसी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ी तो इसकी रिएक्टिविटी थोड़ी सी कम, मतलब थोड़ी सी बढ़ जाएगी इस, ये थोड़ा सा समझ में नहीं देखो ये कौन सी रिएक्शन है, halogenation रिएक्शन, ठीक है। हमने electrophilic substitution reaction को फोर टाइप में डिवाइड किया है। First is halogenation reaction. Halogenation reaction में भी इलेक्ट्रॉन सब्स्टिट्यूशन हो रहा है, कहाँ पे, ऑर्थो और पैरा पोजीशन में ही सब्स्टिट्यू-, electrophilic सब्स्टिट्यूशन होगा। कैसे होगा, देखो क्लोरीन है सी एल टू, ये कैसे ब्रेक होगा, सी एल प्लस में और सी एल माइनस में, ठीक है। ये सी एल प्लस में और सी एल माइनस आयन में ब्रेक होगा और यहाँ पे जो हाइड्रोजन है ऑर्थो पोजीशन का वो निकलेगा, यहाँ पे माइनस चार्ज होगा, ठीक है। जो हाइड्रोजन है वो C L, C L minus के साथ मिल जाएगा, ठीक है, सी एल माइनस के साथ मिलेगा, एच सी एल बनाएगा और C L plus as a electrophile work करेगा और यहाँ पे अटैक करेगा, ठीक है। आई बात समझ में। और ऑर्थो क्लो, देखो ऑर्थोक्लोरो, ऑर्थोक्लोरो प्रोडक्ट बनाएगा और पैराक्लोरो प्रोडक्ट बनाएगा, ठीक है। तो वन टू डाइक्लोरोबेंजीन बनाएगा या वन फोर डाइक्लोरोबेंजीन बनाएगा, ठीक है। आई बात समझ में। ये anhydrous F E C L three, F I, F E C L three की प्रेजेंस में होती है रिएक्शन, ठीक है। Second is nitration reaction. Nitration में क्या हो रहा है, देखो nitration में क्लोरोबेंजीन की रिएक्शन हो रही है नाइट्रिक एसिड के साथ in presence of sulphuric, sulphuric acid, ठीक है, कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेजेंस में, ठीक है। तो अब ये एच एन ओ थ्री भी देखो हमको अटैक तो वही वाला पार्ट कराएगा, इलेक्ट्रोफिलिक, इलेक्ट्रोफिलिक पार्ट ही अटैक करेगा रिंग में, है ना। इलेक्ट्रोफिलिक पार्ट मतलब दैट मीन्स पॉजिटिव आयन, है ना। तो एच एन ओ थ्री में पॉजिटिव आयन कौन सा होगा, एक तो ओ एच माइनस में ब्रेक होगा और एन ओ टू प्लस में, ठीक है। तो जो, ये जो एन ओ टू प्लस होगा देखो ये जो एन ओ टू प्लस होगा ये जाके अटैक करेगा। यहाँ पे जो हाइड्रोजन है उसने इस हाइड्रोजन ने रिएक्ट कर लिया ओ एच के साथ, एच टू ओ बना लिया और यहाँ पे अटैक करेगा एन ओ टू, ठीक है। एन ओ टू यहाँ माइनस साइन के साथ अटैच हो जाएगा और क्या बनाएगा, ऑर्थो और पैरा नाइट्रो प्रोडक्ट बनाएगा, ठीक है। ऑर्थो नाइट्रोक्लोरोबेंजीन, पैरा नाइट्रोक्लोरोबेंजीन, ठीक है, या तो वन क्लोरो टू नाइट्रोबेंजीन बनाएगा, ठीक है। आई बात समझ? देखो अभी यहाँ पे एक चीज़ देखने वाली है कि यहाँ पे जो हो रहा है ऑर्थो प्रोडक्ट कम माइ, माइनर प्रोडक्ट के फॉर्म में फॉर्म हो रहे हैं और जो पैरा प्रोडक्ट है वो मेजर प्रोडक्ट के फॉर्म में फॉर्म हो रहे हैं, ठीक है। तो क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि ऑर्थो प्रोडक्ट में देखो आ, दो इलेक्ट्रोफाइल जो हैं, इलेक्ट्रोफाइल्स के हैं एकदम पास में, ये एक दूसरे को रिपल करेंगे, सेम चार्ज होंगे तो एक दूसरे को रिपल करेंगे, रिएक्टिविटी बढ़ जाएगी, स्टेबिलिटी कम होगी, स्टेबिलिटी कम होने के कारण ये कम फॉर्म होंगे। जबकि पैरा पोजीशन में दो इलेक्ट्रोफाइल के बीच का डिस्टेंस ज़्यादा है, रिपल्शन कम होगा, that's why इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी तो प्रोडक्ट भी ज़्यादा यील्ड में फॉर्म होगा, ठीक है, हाई यील्ड में फॉर्म होगा। आई बात समझ में, ये रीज़न समझ में आया? अब देखो हम देखते हैं third reaction which is sulphonation reaction, ठीक है। sulphonation में क्या होता है, सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्शन होती है, ठीक है। सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं, सेम रिएक्टेंट तो सेम होगा, क्या होगा, क्लोरोबेंजीन, ठीक है। क्लोरोबेंजीन की रिएक्शन सल्फ्यूरिक एसिड से कराते हैं और हीट करते हैं, ठीक हो। देखो ये क्लोरोबेंजीन है, इसकी reaction H two S O four के साथ कराएंगे तो देखो ओ एच माइनस बनेगा, ठीक है। इसको हम ब्रेक करते हैं, एच टू एस ओ फोर को कैसे करेंगे break, O H minus plus H S O three plus, ठीक है, आई बात समझ में, S O three plus, O H minus और H S O three plus, ठीक है। ये जो H S O three plus है वो यहाँ पे, यहाँ पे माइनस साइन होगा, वहाँ पे अटैक करेगा और ये जो हाइड्रोजन है, यहाँ पे जो हाइड्रोजन था वो एच टू ओ बना लेगा। आई बात समझ में, पक्का? तो ये बन जाएगा ऑर्थो, ऑर्थो और पैरा प्रोडक्ट फॉर्म होगा इसका, ठीक है। ऑर्थो प्रोडक्ट पैरा प्रोडक्ट बनेगा। इसमें देखो क्या बनेगा, टू क्लोरोबेंजीन सल्फोनिक एसिड या Three four chlorobenzene sulphonic acid, दो प्रोडक्ट बनेंगे। पैरा पोजीशन वाला मेजर प्रोडक्ट बनेगा। क्यों बनेगा ये रीज़न मैंने बताया आपको, क्योंकि इनमें रिपल्शन कम होगा दो इलेक्ट्रोफाइल के बीच में, ठीक है, स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी, दैट्स वाई, है ना। friedal craft reaction देखो, friedal craft reaction बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इसको बहुत ध्यान से समझना आप, ठीक है। इसमें क्या होता है देखो, यहाँ पे भी क्लोरोबेंजीन तो हमारा रिएक्टेंट है जो मेन रिएक्टेंट है, लेकिन ये जो रिएक्शन है वो एल्किल हैलाइड की भी सॉरी chemical reaction हो सकती है। क्यों हो सकती है एल्किल हैलाइड की chemical reaction? क्योंकि यहाँ पे C H three C L है, ठीक है। C H three C L क्या है? मिथाइल क्लोराइड, ये क्या है? एल्किल हैलाइड है, दैट्स वाई इसको क्या मान सकते हैं हम, एल्किल हैलाइड की chemical reaction भी मान सकते हैं। तो अब देखो क्या हो रहा है, anhydrous A L C L three की प्रेजेंस में हो रही है ये रिएक्शन। मैं थोड़ा सा कैमरे को शिफ्ट कर रही हूँ, देखो यहाँ पे अब क्या हो रहा है, C H three C L को हम ब्रेक करेंगे, सी एच थ्री प्लस और सी एल माइनस, तो हमें कौन सा पार्ट चाहिए? प्लस वाला। इलेक्ट्रोफाइल कौन सा होगा यहाँ पे? प्लस वाला। तो यहाँ पे जो हाइड्रोजन था वो प्लस में जो था हाइड्रोजन एच प्लस, वो किसके साथ अटैच हो जाएगा? सी एल के साथ, एच सी एल बना लेगा, ठीक है, वो रिलीज हो जाएगा और ये सी एच थ्री यहाँ पे ऑर्थो में पोजीशन में आके अटैच हो जाएगा, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे, ठीक है। आई बात समझ में? तो ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे अटैच हो जाएगा और प्रोडक्ट हमारा क्या बन जाएगा, इसका one two di sorry one chloro two methyl benzene या one chloro four methyl benzene, ठीक है, ये बनेगा। इसको बोल सकते हैं हम ऑर्थो मिथाइल क्लोरोबेंजीन या पैरामिथाइल क्लोरोबेंजीन, ठीक है, ये भी बोल सकते हैं। तो हमारा पैरा वाला प्रोडक्ट ज़्यादा बनेगा, हर हर कंडीशन में पैरा प्रोडक्ट ही ज़्यादा फॉर्म हो रहा है, ठीक है, आई बात समझ में। अब नेक्स्ट रिएक्शन क्या है हमारी, देखो friedal craft की एक और रिएक्शन है। एक रिएक्शन हमने कराई थी मिथाइल क्लोराइड के साथ, ये क्या होगी, एसिटिल क्लोराइड के साथ कराएंगे, ठीक है, एसिटिल क्लोराइड के साथ कराएंगे तो कैसे होगी देखो। अब ये है एसिटिल क्लोराइड क्या है, C H three C double bond O C L, है ना, यही है। इसको जब हम ब्रेक करेंगे तो कैसे ब्रेक होगा, C H three C double bond O plus ion, ठीक है, और सी एल माइनस आयन, ठीक है, इन दो चीज़ों में ब्रेक होगा ये। अब जो ये है ना C H three C O, ये इसका जो कार्बन वाला पार्ट है वो यहाँ पे ऑर्थो पोजीशन में जाके अटैक करेगा, प्लस चार्ज है क्योंकि उसमें, ठीक है, और हमारा प्रोडक्ट बन जाएगा क्या, टू क्लोरो एसिटोफेनॉन और फोर क्लोरो एसिटोफेनॉन। समझ में आ गया पक्का, टू क्लोरो एसिटोफेनॉन और फोर क्लोरो एसिटोफेनॉन। आई बात समझ में। ये वाला कार्बन अटैच हुआ है यहाँ पे, देखो C double bond O C H three, यहाँ पे प्लस चार्ज था, ये, ये गया कहाँ पे, बेंजीन के पास, ठीक है, बेंजीन के पास गया और यहाँ का हाइड्रोजन निकल गया, क्लोरोबेंजीन के पास गया, ठीक है। अब इसको मैं रफ कर ये हटा रही हूँ, प्लस साइन हट गया, ये इसको माइनस साइन मिल गया, ये माइनस था, ये प्लस था, यहाँ पे इन्होंने क्या बना लिया, बॉन्ड बना लिया। आई बात समझ में, सिंगल बॉन्ड है ये, आई, ठीक है, क्लियर हुआ। अब देखो ये यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। अब हम देख रहे हैं हमारा यहाँ पे कंप्लीट हुआ Electrophilic substitution reaction. हमने इसके चारों टाइप पढ़ लिए, कौन कौन से पढ़ लिए हमने इसके चारों टाइप, हमने इसके चारों टाइप पढ़े, halogenation, sulphonation, nitration और Friedel craft reaction. Friedel craft reaction के दो पार्ट पढ़े, दोनों चीज़ें हमने देख ली, क्लियर हो गई, ठीक है। अब हम देखेंगे क्या नेक्स्ट रिएक्शन जो है रिएक्शन विथ मेटल, है ना। रिएक्शन विथ मेटल में फर्स्ट है क्या है, Wurtz fitting reaction और सेकंड है fitting reaction. Wurtz fitting reaction देखो, हमने ला जब हमने पढ़ा था chemical reactions of haloalkane तो उसमें हमने वुड्स रिएक्शन पढ़ा था। उसमें क्या पढ़ा था, थोड़ा सा याद होगा आप लोगों को, तो उसमें हमने पढ़ा था कि दो एल्किल हैलाइड को, two moles of alkyl halide की रिएक्शन कराई थी two moles of sodium atom के साथ, ठीक है। देखो मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिखा रही हूँ, प्रीव्यू दे रही हूँ। टू मोल ऑफ सोडियम के साथ रिएक्शन कराई थी two mole of R X, ठीक है, ये कराई थी। तो टू एन ए एक्स क्या हुआ था, निकल गया था, और टू are क्या बना लिया था, प्रोडक्ट आर आर, यही बना था, याद आया कुछ, है ना। ऐसे ही यहाँ पे है वुड्स के लिए हम एल्किल हैलाइड लेंगे, वुड्स फिटिक के, जो फिटिक है, फिटिक में हम एरिल हैलाइड लेते हैं, ठीक है। वुड्स के लिए एल्किल हैलाइड, फिटिक के लिए एरिल हैलाइड। टू मोल्स तो रहेंगे, सोडियम के टू मोल्स रहेंगे, तो एक हम एल्किल हैलाइड ले लेते हैं, एक हम एरिल हैलाइड ले लेते हैं, ठीक है। और ड्राई ईथर के प्रेजेंस में होती है ये रिएक्शन, है ना। ये देखो ये लाइन लिखी हुई है, When a mixture of alkyl halide and aryl halide is treated with sodium metal in presence of dry ether, then alkyl arene, alkyl arene form as a product, ठीक है। प्रोडक्ट क्या बनता है, एल्किल अरीन, ठीक है। This reaction is known as Wurtz Fittig Wurtz fitting reaction, ठीक है। बहुत इजी है, है ना। देखो ये रिएक्शन लिखी हुई है, ठीक है, सेम समझ में आ रही है क्या है, इसको हटाती हूँ, पहले मैं बता देती हूँ। देखो यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करती हूँ, ये है क्लोरोबेंजीन, यहाँ पे है टू एन ए, यहाँ पे है C H three C L, ठीक है। तो सी एल यहाँ लिख देती हूँ, यहाँ पे लिख देती हूँ सी एच थ्री। आई बात समझ में? सी एच थ्री यहाँ लिख दिया। अब देखो ये two N A C L ये लेके निकल गए यहाँ से, ठीक है। अब क्या बचा, अब क्या बचा हमारे पास, सिर्फ बेंजीन बचा इस खाली जगह पे, बेंजीन और इसकी एक खाली प्लेस और सी एच थ्री उसकी खाली प्लेस है ना, ये दोनों यहाँ पे जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो क्या बना लेगा, देखो तो क्या बन जाएगा, यहाँ से सी एच थ्री, ठीक है। आई बात समझ में? देखो ये रिएक्शन है ना, इस रिएक्शन में देखो यहाँ जो एक्स था हेलोजन था, हेलो हेलोअरीन, ये एन ए एक्स टू है यहाँ पे, ठीक है, ये टू है, यहाँ पे टू एन ए है, ठीक है, टू एन ए एक्स निकल गया है ना, टू एन ए एक्स निकल गया और आर यहाँ पे अटैच हो गया ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, ठीक है। ये क्या बन गया, एल्किलरीन। आई बात समझ में? आगे बढ़ते हैं। अब हमको देखना है fitting reaction. फिटिग मतलब मैंने बताया था वुड्स एल्किल हैलाइड और फिटिग एरिल हैलाइड, ठीक है। तो अब हमको एल्किल एरिल हैलाइड लेना है, that means है ना दो, है ना, एक्स यहाँ लिया टू एन ए और यहाँ पे इस डायरेक्शन में एक्स लिख दे रही हूँ, आप ऊपर ही लिख लिखोगे तो भी चलेगा, ये मैं समझाने के लिए लिख रही हूँ। तो टू एन ए एक्स निकल गया, ये वाली जगह खाली हो गई, ये वाली जगह खाली हो गई। अब क्या होगा, ये दोनों जुड़ जाएंगे। आ गया समझ में? ये बन गया डाइफिनाइल, है ना। क्लियर हुआ पक्का? देखो ये ठीक है, ये है fitting reaction. यहाँ पे क्या हुआ, two mole of Haloarene ले लिया, मतलब क्लोरोबेंजीन ले लो आप, यहाँ पे two N A, two N A X निकल गया ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, ये बन गया डाइफिनाइल। आई बस समझ में? यहाँ पे वीडियो कंप्लीट होता है। अभी देखो हमने ये वाला पार्ट भी कंप्लीट कर लिया है, reaction with metals. Reaction with metals का टू टू रिएक्शन थी, Wurtz fitting reaction and Fittig reaction, ठीक है। अब अभी हमने ये भी कंप्लीट कर लिया, मतलब हमारी सारी केमिकल रिएक्शंस कंप्लीट हो गई है, chemical reactions of haloalkane and haloarene. Next lecture में हम क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और क्वेश्चंस बहुत सारे सॉल्व करेंगे, न्यूमेरिकल्स लगाएंगे। ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया है। और अगर आपको ज़रूरत है नेम रिएक्शन की तो आप कमेंट सेशन में कमेंट कर दें, तो एक वीडियो बना देंगे, इसमें सारी नेम रिएक्शन होंगी, ठीक है। एक नेम रिएक्शन का भी वीडियो बनेगा, पर ये वीडियो रिक्वेस्टेड होगा। अगर आप लोग कमेंट करेंगे, अगर रिक्वेस्ट करेंगे तभी मैं बनाऊंगी, क्योंकि अगर मैं सब कुछ पहले से आपको दे दूंगी तो फिर आप एफर्ट नहीं लगाएंगे ना, ठीक है। तो फिर थैंक यू स्टूडेंट, वीडियो यहाँ एंड होता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है। तो थैंक यू।